जिस तरह की तस्वीरें बनारस में देखने को मिली, जितना बड़ा जनसैलाब पहले रोड शो में और उसके बाद नामांकन में, पूरा बनारस जो है वो बीजेपी में लग रहा था। क्या वाकई में वोट में भी यही तस्वीर दिखाई पड़ेगी?
हाँ जी, बिल्कुल है, हंड्रेड टेन परसेंट है। भाजपा की सरकार बनने जा रही है। तीसरी बार माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी लाल किला से शपथ लेने जाएंगे। बीजेपी की चल रही है आंधी, बीजेपी की चल रही है आंधी, कहीं नहीं है rahul gandhi। तो भाजपा पूरी तरीके से पूरा भारत राममय हो चुका है, भाजपा मय हो चुका है। विपक्ष का चारों तरफ से सुपड़ा साफ है। अब की बार विपक्ष की पिछली बार कुछ सीटें बढ़ी भी थी, अब किला हमें लगता है सब लोग सुन पे ख़त्म होंगे जी। और ये भी यात्राएं वगैरह जितनी भी निकली हैं, जनता जान चुकी है, यात्राएं जनता के लिए नहीं निकली है, सब अपना जो है अपनी सीटें बचाने के लिए, अपना घर बचाने के लिए सब यात्राएं निकाल लेते हैं। तो इसलिए जो है जनता ने म-, पूरा मन बना लिया है, सब एक तरफा वोट गया है। बीजेपी चारों तरफ से प्रचंड जीत होगी भाजपा की। माननीय प्रधानमंत्री जी ने 400 पार का नारा दिया है, हम लोग 450 पार लेने जा पूरी तरीके से लेके जाएंगे।
400 पार का जो नारा दिया है बीजेपी ने, तस्वीरें बनारस की क्या कह रही?
बनारस के कोई लड़ाई नहीं है, ऐसी है कि modi जी की सरकार है। पूरे देश से लोग बनारस में गए थे, समझ रहे हैं, पूरे जिलाओं से गए थे, इसलिए उनकी जनसंख्या जो है दिखाने को लिए मिला है। बनारस की जनता उनको मान नहीं रही है। वहाँ Congress की सर जीतने जा रहे हैं, अजय राय जी जीतने जा रहे हैं। वहाँ जो है अब पूरे देश में जो है बीजेपी 150 के अंदर में ही रहेगी, 150 से ऊपर जाने वाली नहीं है। ये लोग फर्जी जो है 400 पार 400 पार, अरे 143 के चक्कर में रहे ना कि 143 हो जाए हमारा 400 पार, एक मतलब 143।
ठीक है, कह रहे हैं कि बीजेपी का जो संकल्प है टूट जाएगा 400 सीटों का। किस तरह की तस्वीर आपको दिखी कम से कम बनारस में नामांकन के बाद?
बात मोटी सी सीधी सी बात एक बात सुन लीजिए। वैसे कहने को तो सभी लोग कहते हैं, अपने अपने विचार रखते हैं, भाई सब अपने आज़ाद हैं, लेकिन मैं एक बात जानता हूँ, कभी बीजेपी का की काट किसी के पास है नहीं, सीधी सी बात है। चाहे कितना भी वो उछल लें पटक लें, लेकिन बीजेपी की मुकाबला करने की दम अभी किसी में है ही नहीं, क्योंकि जो एकता इंडिया की बनी हुई है वो अपनी झपली अपने राग वाले में है। बाकी बीजेपी 400 पार की बात है तो नदिया के पार तो जाना ही जाना है। अब 400 पार हो या भाई 350 हो, लेकिन 350 से कम होने वाली बात ही नहीं है। अब देखेंगे सामने, अब कहना आओ भाई क्या बार कहना आए जाए का के जूठा पक पकाएंगे।
देखिए, जनता तभी कोई बदलाव करती है जब देखती है कि उसके जो मुद्दे हैं वो पूरी तरीके से जो है उस पर लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं, और जब उसको लगता है कि हमारे सारे मुद्दे धीरे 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 करके जो है हल हो रहे हैं, तो वो बदलाव नहीं चाहती है, वो समर्थन देती है कि और तेज़ी से उस काम को आगे बढ़ाएं।
ठीक है, आप तो समर्थन दे रहे हैं, जेब में कह रहे हैं 250 रुपये बचा, 500 लेके चले, सब खर्च हो गया। महंगाई।
एक सौ बीस रुपया बचा है।
देखिए,
कितना बचा है?
दो सौ बीस रुपया।
ये ये पैसे का ऐसा है कि अगर आपके पास अगर आपके पास ज़्यादा पैसे होंगे तो शौक़ पालेंगे और कम पैसे होंगे तो ज़रूरत पूरी करेंगे।
इतनी महँगाई है अकेले।
तो जैसा अब इनके पास कम पैसे हैं तो ये अपनी ज़रूरत पूरी कर रहे हैं, ज़्यादा पैसे आ जाएंगे तो शौक़ पालना शुरू करेंगे, गाड़ी घोड़ा सब खरीदेंगे। तो ये कहने की बात है। तो महंगाई महंगाई देखो, हर समय में महंगाई जो है, जिस समय आमद आमदनी जैसी होती है वैसे महंगाई होती है। जिस समय जैसे आमदनी होती है वैसे महंगाई। पहले लोग घोड़ा गाड़ी से चला करते थे तो चवन्नी और दस पैसा चलते थे, एक अन्नी चलती थी। लेकिन अब जो है आदमी जो है फॉर्चूनर से चल रहा है तो लाखों कमा रहा है।
ठीक है, तो कह रहे हैं अपना अपना सोच है, महंगाई सोचेंगे तो महंगाई है और नहीं तो नहीं है।
महंगाई किसी जनते से जाके पूछ लीजिए भैया, कोई मजदूर से पूछ लीजिए, पाँच सौ रुपया कमाने वाले उसके घर भोजन नहीं बन रहा है।
बताओ भैया, तुम्हारे घर खाना नहीं बन पा रहा है, महंगाई इतनी है।
न काहे नहीं बनता है? क्यों नहीं बनता है? ठेला लगाते हैं, कमाते हैं।
राय साहब कोई ऐसी बात कहिए,
अब जिनको हराम का चाहिए वो हराम का नहीं मिल पा रहा है, अब वही परेशान है।
आज का एक
खड़े हो जाओ फिर इसी बात पे। हाँ
जिनको मेहनत नहीं करना आता है वो परेशान है। हम्म।
तुम क्या करते हो?
हम ठेला लगाते हैं, खीरा लगा रहे हैं देखो। अभी जिनको हराम का चाहिए तो हराम का कहाँ धरा है? modi ने कहा मेहनत करो, मेहनत करके कमाइए।
आप गुस्से में हैं कि विचारधारा अलग है?
विचारधारा से हैं भैया, हमें कौन modi से दुश्मनी है? modi जी से हमें कौन दुश्मनी है? जो सच्चाई है बाहर।
आप बताइए, आप भी, आप भी तो यहाँ छोटा मोटा व्यवसाय करते हैं।
दलाल लोग परेशान हैं।
हमारी ये चाय की दुकान है, बहुत खुश है। माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हम लोग चीज़ें कर रहे हैं। उन्होंने बोला आप निर्भर बनिए, हम आप निर्भर भी बने हैं। साथ में एक लड़का भी रखे, उसको भी हमने रोजगार दिया है। ऐसे ही हमने जो है सबको दिए हैं कि सब के सब अपने पे निर्भर बने, आप निर्भर बने। और जितने भी लोग हैं, जब भी महंगाई की अभी आप एक चर्चा हो रही थी आपके चैनल पे,
रोजगार का दस हज़ार रुपया modi ने दिया है फुटपाथ का रोजगार करने के लिए, वो अदा करिए, एक लाख लीजिए।
ठीक है, ये तो कह रहे हैं कि आप तो कह रहे हैं कि कुछ है ही नहीं,
अरे भाई इनको ले अपनी अपनी स्तर की बात होती है।
अपनी अपनी सोच की बात है। अच्छा दादा ये बताइए, क्या रो, रोजगार को लेकर काम हुआ है?
हाँ हुआ है। ये बताइए, पहले पहले ई रिक्शा या जो भी रिक्शे चल रहे हैं आज हैं, जितने पैसेंजर हैं उतने रिक्शे भी हो गए हैं। तो ये modi की देन है भाई। ठीक है, नौकरी अगर नौकरी मान लीजिए हम हर जगह उपलब्ध नहीं करा पा रहे हैं या उसके योग्य हम नहीं हैं, जब हमारे काखा गाखा होते नहीं है तो हम कहाँ से नौकरी पा जाएंगे भाई? और सब कहते हैं हमको नौकरी दे दो, भैया नहीं नौकरी दे पा रहे हैं।
आ रहे, आ रहे आपके पास।
तो हमको modi दे रहे हैं, कह रहे अदा करो, ना कोई ब्याज ना कोई लोन, फुटपाथ का बगैर जमानत का दस हज़ार रुपया वो मिल रहा है, रोज और लगाने का ठेला जगह मिल रही है। न पहले रहे हटो भागो ये भगाया जाता रहा, अब कोई नहीं भगाता है ये सरकार में। ना दमंगाई है ना गुंडाई है, सब खत्म कर दिया।
लोग कहते हैं परेशान हैं। अरे मेहनत करो, हम जैसे कर रहे थे।
जो पैसा आपको मिला था अगर आप सही तरीके से वापस कर देंगे तो और भी पैसा धनराशि बढ़ जाएगी ऐसा भी है।
वही हम अदा कर रहे हैं ना और फिर लेंगे भी एक लाख रुपया, एक लाख फिर मिलेंगे।
हाँ दस के बीस मिल जाएँगे ऐसा भी है है ना?
ठीक है, लोगों का कहना है कि रोजगार में तो मदद मिल रही है।
अंधी नगरी या चौपट राजा। अब सरकार के बड़े नेताओं की जब मैं बात सुनता हूं तो सरकार खुदे नहीं समझती जो सरकार कि विकास का आकार क्या है, विकास का मॉडल क्या है, विकास किसे कहा जाता है, विकास के सृजन में आवाम की भूमिका क्या है, उनका उत्थान क्या है, उनका निर्माण का क्या है, उनका भविष्य का मापदंड क्या है। अब न सरकार बताने को तैयार, न सरकार के प्रवक्ता बताने को तैयार। ये ये ठेला और पकौड़ा पर जो सरकार आ गई कि जब ठेला पर विकास दिखाई देता है, आज जब pakora graduate, post graduate, engineer, doctor, वैज्ञानिक को आप पकौड़ा बिचवाएंगे तो आपका भी, एक मिनट,
बात कर, बात करने के बाद, हाँ बात करने के बाद, हाँ
आपका मॉडल क्लियर हो गया है। इसलिए कि 80 करोड़ देश की आवाम को आपने लाइन में लगवा करके भिखारी बना करके खड़ा कर दिया और दुनिया में भारत की पहचान ये प्रमाणित कर दिया कि भारत एक दुनिया के अंदर ऐसा देश है जहां 80 करोड़ लोग केवल भिक्षा पर जिंदा है। ये आपका प्रमाण है, ये आपका मॉडल है, आपका विकास है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है भाई, आ, क्या स्थिति ऐसी हो गई कि ठेला पकौड़ा पे ही जिंदगी चल रही है?
काहे नहीं, काहे नहीं जिंदगी, काहे क्या हम लोग चौका बर्तन नहीं कर सकते, कोठियों में काम नहीं कर सकते हैं?
आओ भैया आप भी आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ।
काहे के लिए मेहनत करने के लिए आए?
क्या है ये ठेले पे पकौड़ा और इसकी पॉलिटिक्स चल रही है?
देखिए, पहले की सरकारों में जो है आतंकवादी पैदा किए जाते थे, आतंकवादी को पढ़ाया जाता था, उनको यही पढ़ाई की जाती थी, गुम्मे पत्थर करने के लिए जो है लौंडों को ट्रेनिंग दी जाती थी। अब ये सब हो गया है बंद, तो अब लोगों को जो है हो गई है बहुत परेशानियां इस सरकार से। इनको शायद ये चीज़ का ज्ञान नहीं है, इसीलिए मैं कहता हूँ पढ़ लिख के आते नहीं है, ज्ञान की बात करने लगते हैं। इसीलिए मैं आपके चैनल पे कहता हूँ, चाइना के सामान का, पाकिस्तान के ईमान का, राहुल गांधी जी के बयान का, इन चमचों के ज्ञान का कोई भरोसा नहीं है।
मुद्दा, मुद्दा हरदम एक ही रहता है कि डेवलपमेंट हुआ कि नहीं हुआ, विकास हुआ कि नहीं हुआ, शिक्षा और रोजगार को लेकर कितना काम हुआ। तो जो तस्वीरें कम से कम आज बनारस से आई उसको देखकर अलग-अलग विचारधारा के लोगों का अलग-अलग दावा है, लेकिन बहुत सारी तस्वीरें भी देखने को मिली जिसमें लगा कि रोजगार को लेकर काम जो है जितना दावा किया जा रहा है शायद उससे कम भी हुआ है, और कई ऐसे लोग हैं जो दावा कर रहे हैं कि उन्होंने अपना रोजगार खुद खड़ा किया। Lucknow से उड़े सैफुल हसन के साथ निखिल शर्मा, न्यूज़ स्टेट उत्तर प्रदेश।